दोस्तों, अगर आप मीशो पे सेल कर रहे हो और आपका अधिकतर टाइम meesho RTO return को ट्रैक करने में, उसके मैनेजमेंट में चला जा रहा है, तो आज का ये वीडियो आपको जरूर देखना चाहिए। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ google sheet, जिसकी हेल्प से आप बड़े ही आसानी से अपने आरटीओज और रिटर्न्स को मैनेज कर सकते हो। गाइस, जब मीशो सेलर अपने आरटीओज और return को सही से मैनेज नहीं करते हैं तो कई बार हमें आरटीओज या फिर रिटर्न्स रिसीव नहीं होते हैं और उन रिटर्न्स का हमें लॉस लग जाता है। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं बताऊंगा कि मैं कैसे अपने आरटीओज और return को ट्रैक करता हूं और अच्छे से google sheet के थ्रू manage करता हूं। तो चलिए दोस्तों, आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं।
Hello guys, सो ये हमारा फॉर्मेट है जिसमें हम RTO और return को manage करते हैं। अब गाइस, इस फॉर्मेट की बात करें तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मैंने दे दिया है, आप इसे डाउनलोड भी कर सकते हैं। अब बात करें इस फॉर्मेट की तो आप देख सकते हैं फर्स्ट स्टेप में आपको सेल का डेटा मेंटेन करना होता है। अगर आप चाहते हो कि आपका RTO और return वेल मेंटेन हो, आपको पता हो कि मार्केट प्लेस में कितने रिटर्न्स मुझे बताए गए हैं और मेरे वेयर हाउस में कितने return अभी तक रिसीव हुए हैं, तो आपको अपना सेल का डेटा एग्जैक्ट अपडेट करते रहना पड़ेगा। आपको पर डे अपना जो भी सेल हुआ है वो अपडेट करना होगा। फर्स्ट में देख सकते हैं किस मंथ में सेल हुआ है, उस ऑर्डर आईडी आपको लिखना है, आपका किस डेट को ये ऑर्डर आया हुआ है, इसका एसकेयू, इसका आइटम नेम, कुरियर कि, किस कुरियर के थ्रू गया हुआ है, एडब्ल्यूडी नंबर क्या है, मार्केट प्लेस कौन सा है, यूनिट कितने पीस सेल हुआ है। आप मार्केट प्लेस में यहाँ पे अमेजॉन और फ्लिपकार्ट का भी डेटा मेंटेन कर सकते हो। अब यहाँ पर आपको कितने यूनिट सेल हुआ है, किस स्टेट में सेल हुआ है और स्टेटस उसका क्या है। अब गाइज ये आपको पर डे अपडेट करना पड़ेगा। अब यहाँ पर आप देख रहे हो स्पाइस बॉक्स जीरो वन, ये इसका एसक्यू है। तो अब होगा क्या, आपको बार बार ये लिखना की जरूरत पड़ेगी, लेकिन मैं इसका जो नेक्स्ट अपडेट लेकर आऊँगा उसमें आपको मैं बताऊंगा कि आपको कैसे ये बार बार लिखने की रिक्वायरमेंट नहीं है। जैसे कि आप ये देख रहे हैं डिलीवरी, ये मीशो, ये आप क्वांटिटी, ये आपका स्टेट, आपका ये ऑटो यहाँ पर आपको सेलेक्ट करने का ऑप्शन आ जाएगा, वो मैं नेक्स्ट अपडेट में आपको बताऊंगा। अब गाइस जब आप अपना पूरा सेल डेटा यहाँ पर मेंटेन रखोगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो मार्केट प्लेस return. अब मार्केट प्लेस return में क्या है कि आप जब मीशो का या फ्लिपकार्ट का या अमेजोन का पैनल ओपन करोगे रिटर्न्स का, तो वहां पर आपको शो होता है कि कौन-कौन सा return आपको रिसीव होने वाला है और वो किस तरह का कस्टमर return है या फिर कुरियर return है। अब यहाँ पर मीशो में प्रॉब्लम क्या है कि आप देख सकते हैं अभी ये मुझे return शो कर रहा है कि आपका ये प्रोडक्ट return है, लेकिन ये विद इन टू या थ्री डे बिना मुझे डिलीवर्ड हुए यहाँ से ये गायब हो जाएगा। जैसे यहाँ पर देख सकते हैं अभी टू इन ट्रांजिट दिखा रहा है, बट यहाँ पर पैनल पे अभी आपको एक ही शो कर रहा है। ये इनका कुछ फॉल्ट चल रहा है, बहुत दिन से फॉल्ट चल रहा है, अभी तक ये ठीक नहीं हुआ। आप एक्सेल शीट में भी डाउनलोड करोगे तो एक ही दिखाएगा, लेकिन यहाँ इन ट्रांजिट में दो दिखा रहा है।
तो इसलिए आप पर डे आपको ये सीट पे यहाँ पर आपका पैनल पे आना पड़ेगा और देखना पड़ेगा कौन कौन ऑर्डर आईडी आपका न्यू है जो यहाँ पर return आया हुआ है। तो return मतलब ऑथराइज हो गया है। तो यहाँ से आपको ये return यहाँ से कॉपी करना है, सिर्फ इसका ऑर्डर आईडी आपको कॉपी करना है और मार्केट प्लेस return वाले जो हमारा दूसरा टैब है यहाँ पर आकर के इस ऑर्डर आईडी को आपको यहाँ पर पेस्ट कर देना है। अब जैसे ही आप यहाँ पर पेस्ट करोगे यहाँ पर ऑटोमेटिक आपको आ जाएगा किस डेट को ये प्रोडक्ट सेल यहाँ पर सेल हुआ है, इसका एसक्यू क्या है, इसका आइटम नेम क्या है, किस मार्केट प्लेस में गया है, यूनिट क्या है, किस कुरियर के थ्रू गया है, टाइप ऑफ return तो आपको ही फिल करना पड़ेगा। और ये जो डेटा आप देख रहे हैं आ रहा है, ये आ रहा है हमारे सेल वाले पैनल से। ये जो हमने सेल में जो डेटा मेंटेन करके रखा है वहीं से आ रहा है और ये पूरा हमारा ऑटो फेस हो जा रहा है। सिर्फ हमें ऑर्डर आईडी यहाँ पर डालने की जरूरत है। यहाँ पर ए डब्ल्यू डी नंबर वगैरह सब कुछ आ रहा है। यहाँ पर आपको सिर्फ फिल क्या करना है, ऑर्डर आईडी फिल करना है, टाइप ऑफ return आपको यहाँ से लेना है कि किस तरह का ये return है, कुरियर return है या फिर कस्टमर return है। तो ये कस्टमर return है, तो यहाँ से हम कस्टमर return कॉपी कर लेंगे, ठीक है। और कस्टमर return कॉपी करने के बाद इसका रीजन देखेंगे कि ये किस रीजन से हमारा return हुआ है। तो यहाँ से हम रीजन देखेंगे, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मोर डिटेल में प्रोडक्ट वाज ब्रोकन। तो ये हमारा जो प्रोडक्ट है उसे उसका अब जैसे हमें ये प्रोडक्ट कस्टमर को ब्रोकन मिला है तो अब हमें इसकी पैकिंग इंप्रूव करने की रिक्वायरमेंट है। तो रीजन लिखना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जिससे हमें पता चले कि किस रीजन से कितने रिटर्न्स हमें आए हैं। तो गाइज अब जैसे ही हमारे वेयर हाउस में कोई भी return पहुंचता है तो उसे हमें यहाँ पर अपडेट करना है, ठीक है। जैसे ही हमें प्रोडक्ट का कोई भी return मिलेगा तो हमें उसका return यहाँ पर अपडेट करने की रिक्वायरमेंट होगी। सो गाइज अब हम बात करें अपने रिसीव return की, तो मान लीजिए मार्केट प्लेस में आपको शो हुआ कि ये रिटर्न्स आपको आने वाला है, ठीक है। अब जैसे ही मेरे वेयर हाउस में ये return आ जाता है तो मैं इसकी एंट्री कहाँ पे करूँगा, रिसीव return पे। तो यहाँ पर भी मुझे सिर्फ अपना जो दिस डेट को रिसीव हुआ है, जैसे मान लीजिए आज मुझे अगर रिसीव हुआ तो मैं यहाँ पर डेट डालूंगा thirteen zero four two thousand twenty two, किस मंथ में रिसीव हुआ है, तो मुझे मार्च या अप्रैल, अप्रैल में अगर रिसीव हुआ तो मैं अप्रैल कर देता हूँ, ठीक है। यहाँ पर आपको सिर्फ ऑर्डर आईडी यहाँ पर देना है कि कौन सा ऑर्डर आईडी था। देखिए ऑर्डर आईडी डालने के बाद ऑटोमेटिक इसका डाटा सारा आ जाएगा और इसमें सिर्फ आपको यहाँ पर स्टेटस फिल करना पड़ेगा। आप अपना यहाँ पर रिसीव अगर आपको हो गया है तो यहाँ पर आपको लिख देना है डन लिख लीजिए, या रिसीव्ड आपको हो गया तो यहाँ पर रिसीव लिख लीजिए। ये ऑटो फेस नहीं होता है, ठीक है। तो अब यहाँ पर अगर आप मार्केट प्लेस रिटर्न्स में जाएंगे तो स्टेटस अगर आप देखेंगे यहाँ पर आपका एक स्टेटस का डाटा था जो ऑटो फिल नहीं आता था, तो यहाँ पर हमने रिसीव्ड वहाँ पर जैसे हमने फिल किया तो ये हमारा यहाँ पर आ जाएगा कि ये जो प्रोडक्ट है ये हमारे वेयर हाउस में रिसीव्ड आ गया स्टेटस में, पहले ये ब्लैंक था। तो जैसे ही आप यहाँ पर रिसीव्ड अगर मैं यहाँ से हटा देता हूँ, देखिए अगर मैं यहाँ से रिसीव्ड जो है वो हटा देता हूँ तो हमारा यहाँ पर रिसीव्ड का जो कॉलम है वो खाली हो जाएगा। तो यहाँ पर जैसे ही मुझे प्रोडक्ट रिसीव होगा, अगर मैं यहाँ पर रिसीव डाल देता हूँ तो यहाँ पर हमारा मार्केट प्लेस का जो return मुझे ऑथराइज हुआ था वो रिसीव हो गया है, वो यहाँ पर शो कर रहा है।
दोस्तों अब बात करते हैं कि इसमें मैंने फॉर्मूला कौन सा लगाया है, क्योंकि गाइज यहाँ पर आप देखोगे तो ये जितने भी सीट हैं इस सारे ऑटो फेस हो रहे हैं, तो इसमें आपको फॉर्मूला लगाना पड़ेगा तभी ये आपका ऑटो फेस होगा। तो फॉर्मूला की बात कर लेते हैं कि ये हमने कौन सा फॉर्मूला इसमें अप्लाई किया है जिससे ये सारे सीट ऑटो फेस हो रहे हैं। तो देखिए यहाँ पर आपको जो फॉर्मूला यूज करना पड़ेगा वो बहुत ही सिंपल फॉर्मूला है, बड़ी आसानी से आप यूज कर पाओगे। तो यहाँ पर आपको एक फॉर्मूला लगाना है, इक्वल टू यहाँ पर देना है आपको। जैसे आपको ऑर्डर आईडी तो खुद से ही फिल करना पड़ेगा और डेट किस डेट को ये ऑथराइज हुआ है आपको खुद से फिल करना पड़ेगा, ठीक है। इसके बाद अब बात करें कि यहाँ पर हमें क्या करना पड़ेगा, तो यहाँ पर आपको एक फार्मूला लगाना पड़ेगा। और यहाँ पर ऑर्डर डेट भी हमारा ऑटो फेस होगा तो इसको भी, इस पर भी हमें फार्मूला लगाना पड़ेगा। तो यहाँ पर मैं इसे कलर कर देता हूँ। तो गाइज यहाँ पर आपको फार्मूला क्या लगाना पड़ेगा इसकी बात करें तो यहाँ पर आपको इक्वल टू देना है, वी लुकअप का फॉर्मूला आपको लगाना है और एक फार्मूला से ही हम पूरा ये सीट कंप्लीट कर लेंगे। तो वी लुकअप आपको लिखना है V L double O K U P, V lookup जैसे ही आप डालोगे उसके बाद आपको एक ब्रैकेट आ जाएगा। यहाँ पर आपको इस वाले सेक्शन पे एक क्लिक करना है और ये फॉर्मूला आपको सिर्फ वन टाइम ही अप्लाई करना है। एक बार आपने अप्लाई कर दिया उसके बाद आप अपना सीट पे काम करते रहो। इसके बाद आपने इसे सेलेक्ट किया जिस सीट में हमारा ऑर्डर आईडी रहेगा, उसके बाद आपको कॉमा देना है। कॉमा देने के बाद आपको आ जाना है सेल वाले सीट में, जहाँ हम सेल का डेटा मेंटेन करेंगे। उसके बाद आपका जो ऑर्डर आईडी है इस पर आपको क्लिक करना है और इसमें हम डेट लेने वाले हैं कि ऑर्डर डेट ऑटो फेस आए। तो आपको यहाँ पर बी, यहाँ पर जो है बी पे ऊपर क्लिक कर देना है और शिफ्ट दबाए हुए एक एरो सी में आ जाना है, एक आपको आगे यहाँ पर आ जाना है एरो से। इसके बाद देखिए बी से सी तक का यह डेटा लेगा, यहाँ पर आपको कॉमा फिर से देना है और इसके बाद आपको डेट हमारे किस कॉलम में, सेकंड वाले कॉलम में, तो देख सकते हैं फर्स्ट मॉडल आईडी है, सेकंड में डेट है। तो हमको, हमें डेट चाहिए तो हम यहाँ लिखेंगे टू कॉमा जीरो और इस ब्रैकेट को क्लोज कर देंगे और यहाँ पर हम एंटर कर देंगे। तो देखिए अभी हमारा यहाँ पर एन ए आ रहा है और आप इस फॉर्मूला को नीचे स्क्रॉल करोगे तो भी एन ए एन ए आएगा, ठीक है, क्योंकि हमने यहाँ पर ऑर्डर आईडी अभी पेस्ट नहीं किया है। तो जैसे मैं यहाँ पर अगर इस ऑर्डर आईडी को पेस्ट कर देता हूँ तो देखिए इस ऑर्डर आईडी को जैसे ही मैंने यहाँ पर पेस्ट किया तो देखिए ये ऑटो फेस यहाँ पर डेट ले लेगा। तो जैसे मैंने यहाँ पर लिया ये डेट ऑटो फेस आ गया, लेकिन आपने देखा होगा कि जब मैंने यहाँ पर ये यहाँ पर ऑर्डर आईडी नहीं दिया था तो ये पूरा ब्लैंक ही था, एन ए नहीं आ रहा था। तो इसके लिए आपको एक फॉर्मूला लगाना पड़ेगा। इसी फॉर्मूला में यहाँ पर इक्वल टू का आगे आपको क्या करना पड़ेगा, इफ यहाँ पर लिखना पड़ेगा, इफ ब्रैकेट देना पड़ेगा is E double R O R, ठीक है, फिर एक ब्रैकेट देना पड़ेगा और यहाँ इस ब्रैकेट से आप पूरा ये फॉर्मूला जो है इसे यहाँ से यहाँ तक कॉपी कर लीजिए, ठीक है। कॉपी करने के बाद आपको फिर से यहाँ पर एक ब्रैकेट देना है, फिर आपको यहाँ पर एक कॉमा लगाना है। कॉमा लगाने के बाद आपको डबल कॉलम यहाँ पर देना है। कॉलम देने के बाद आपको फिर से कॉमा लगाना है, जो हमने कॉपी किया उसे हम यहाँ पर पेस्ट कर देंगे और यहाँ पर दो ब्रैकेट लगा देंगे। दो ब्रैकेट लगाने के बाद आपको इंटर करना है और इंटर करने के बाद देखिए ये हमारा हमारा बिल्कुल ही ब्लैंक हो गया है। अब हम यहाँ पर नीचे स्क्रॉल कर देंगे, सारा ब्लैंक हो जाएगा, ठीक है। अब आप सिर्फ यहाँ पर ऑर्डर आईडी डालते जाइए, आप नीचे स्क्रॉल करते रहिएगा, जितना लंबा आपका जाता रहे ये रिटर्न्स वाला सीट, आप बस स्क्रॉल करते रहिए। अब आपको फॉर्मूला नहीं लगाना है। अब यहाँ पर हम जैसे ही ऑर्डर आईडी पेस्ट करते हैं, देखिए ऑटो फिट हमारा डेट ले लेगा। सेम इसी तरह हमें सब में करना है, जैसे एसक्यू में करना है, इक्वल टू लगाइए, वी लुकअप का आपको फॉर्मूला लगाना है, वी लुकअप, क्या लुकअप कर रहे हैं, दिस ऑर्डर आईडी कॉमा, ठीक है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आ जाना है सेल वाले सीट में। हम क्या खोज रहे हैं, एस के यू, तो हम यहाँ पर ऑर्डर आईडी से ढूंढ रहे हैं, तो यहाँ पर ऑर्डर आईडी में आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपको जहाँ तक एस क्यू वहाँ तक जाना है, तो एस क्यू हमारा यहाँ तक है। शिफ्ट दबाए हुए आप एरो क्रॉस कीजिएगा, आप यहाँ पर आ जाएंगे। एस क्यू हमारा तीन नंबर में, देखिए एक में ऑर्डर आईडी, सेकंड में डेट है, एस क्यू टू थ्री में है। तो यहाँ कॉमा देना है आपको थ्री, सॉरी डॉट हो गया, यहाँ आपको कॉमा देना है थ्री कॉमा जीरो, ठीक है। और उसके बाद आपको ब्रैकेट क्लोज करना है, इंटर कर देना है। तो देखिए स्पाइस बॉक्स हमारा आ गया है। लेकिन यहाँ पर आप जब इसे स्क्रॉल करोगे तो नन नन का एरर आएगा, इसलिए यहाँ पर हम क्या करेंगे, इक्वल टू के आगे वही फॉर्मूला लगा देंगे, इफ यहाँ पर कर देंगे is E double R O R, ठीक है। यहाँ पर ये दे देंगे आपका ब्रैकेट, और यहाँ ब्रैकेट से यहाँ तक पूरा कॉपी करेंगे, कॉमा देंगे और यहाँ पर डबल कॉलम देंगे और फिर से एक कॉमा देंगे। यहाँ हमने एक ब्रैकेट देना छोड़ दिया, यहाँ पर एक हमारा ब्रैकेट भी पड़ेगा, ठीक है। और यहाँ पर जो हमने कॉपी किया उसे पेस्ट करेंगे, यहाँ पर दो ब्रैकेट देंगे और इंटर कर देंगे। तो देखिए हमारा स्पाइस बॉक्स हो गया। अब हम इसे स्क्रॉल करके नीचे डाउन कर लेंगे, अब जहाँ तक ले जा सकते हैं। उसका सेम इसमें भी हम लोग करेंगे, इक्वल टू वी लुकअप का फॉर्मूला लगाएंगे और यहाँ पर हम क्या सेलेक्ट करेंगे, ऑर्डर आईडी सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर हम सेल में जाएंगे, सेल में जाने के बी के बाद हमें यहाँ कॉमा भी देना पड़ेगा, सेल में आ जाएंगे यहाँ कॉमा देने के बाद, और फिर हम ऑर्डर आईडी पे क्लिक करेंगे। हमें चाहिए आइटम नेम, तो आइटम नेम हमारा यहाँ पर है, कॉमा, हमारा आइटम नेम कितने नंबर पे है, वन टू थ्री फोर नंबर पे है, तो फोर कॉमा जीरो देंगे और यहाँ पर इंटर कर देंगे। तो देखिए ये हमारा ये भी आ जाएगा। और यहाँ पर हम इसे एरर से बचाने के लिए क्या करेंगे, यहाँ पे सिंपली गाइज हम यहाँ पे क्या करेंगे, वही सेम जो फॉर्मूला हम लगा रहे हैं, if is E double R O R, यहाँ हम ब्रैकेट दे देंगे और ब्रैकेट को पूरा यहाँ से यहाँ तक कॉपी कर लेंगे और यहाँ पर हमें एक ब्रैकेट देना है, कॉमा देना है, डबल कॉलम, देन यहाँ पर एक कॉमा और देन इसे हम पेस्ट करेंगे, दो ब्रैकेट देंगे और हम यहाँ पर इंटर कर देंगे। तो हमारा ये फॉर्मूला अब हम नीचे स्क्रॉल करेंगे तो हमारा एरर नहीं आएगा। इसी तरह दोस्तों आपको मार्केट प्लेस में भी करना है, सेम है गाइस, यही आपको फॉर्मूला लगाना है। जैसे मैं एक बार और आपको बता देता हूँ, जैसे वी लुकअप का आपको फॉर्मूला इक्वल टू देना है, V L double O lookup, V lookup आप जब दे देंगे उसके बाद आपको सिलेक्ट करना है ऑर्डर आईडी कौन सा है आपका, और आपको यहाँ पर कॉमा लगाना है। कॉमा लगाने के बाद आपको सेल्स वाले पेज में आना है, आपको यहाँ मार्केट प्लेस देखना है। तो यहाँ पर आप क्या करेंगे, ऑर्डर आईडी पे क्लिक करेंगे एंड देन आप यहाँ पर एरर शिफ्ट दबाए हुए आगे जाएंगे, मार्केट प्लेस तक हमें जाना है। मार्केट प्लेस कितने नंबर पे है, one two three four five six seven number पे। तो हमें यहाँ पर सेवन कॉमा जीरो करना है और यहाँ पर इस ब्रैकेट को क्लोज करना है और इंटर कर देना है। तो हमारा मार्केट प्लेस आ जाएगा। इसे एरर से बचाने के लिए, क्योंकि नीचे हमें इसे स्क्रॉल करना है, तो यहाँ पर आप लिखेंगे if और यहाँ पर इज और यहाँ पर E double R O R error और उसके बाद इस ब्रैकेट को क्लोज करेंगे, सॉरी एक ब्रैकेट देंगे और यहाँ से यहाँ तक आप कॉपी कर लेंगे पूरा और यहाँ पर आप एक ब्रैकेट देंगे, कॉमा देंगे, यहाँ आप डबल कॉलम देंगे, कॉमा देंगे, यहाँ पर आप पेस्ट करेंगे और डबल यहाँ पर आप दे देंगे ब्रैकेट और इंटर कर देंगे तो हमारा मार्केट प्लेस आ गया और इसे हम पूरा नीचे तक स्क्रॉल कर सकते हैं। और गाइज आप इसी तरह पूरा यहाँ पर सिस्टम बना सकते हैं। ये पूरा आपको ये सेम फॉर्मूला आप यहाँ पूरा लगा दीजिए, ठीक है, सिर्फ आपको चेंज करते जाना है। जैसे यूनिट है तो अब नेक्स्ट बार आप क्या करेंगे कि यहाँ तक आएंगे जहाँ तक यूनिट है, यूनिट हमारा यहाँ तक है तो आप मार्केट प्लेस के एक और आगे चले जाएंगे यूनिट तक और हमारा हो जाएगा one two three four five six seven eight number में है तो एट कॉमा जीरो। उसी तरह आप सेम इसमें भी कर लीजिएगा। रीजन टाइप्स ऑफ return तो आपका नहीं होगा क्योंकि टाइप्स ऑफ return आपको खुद से फिल करना है, तो इसमें आप कुछ फार्मूला नहीं लगाएंगे, इसे हम हटा देते हैं। और रीजन क्या रहेगा ये भी हम फार्मूला इसमें नहीं लगाएंगे क्योंकि ये भी हमें फिर खुद से फिल करना है कि रीजन क्या है, ठीक है। ए डब्ल्यू डी नंबर हमें चाहिए होगा तो ए डब्ल्यू डी नंबर के लिए भी आप क्या करेंगे, यहाँ पर सेम फार्मूला वी लुकअप का लगाएंगे, ठीक है, वी लुकअप लिखेंगे और इस सेल डाटा में आएंगे, यहाँ से ऑर्डर आईडी सेलेक्ट करेंगे। कहाँ तक आप जाएंगे, आप जाएंगे सिर्फ यहाँ जी तक ही जाएंगे और यहाँ पर one two three four five six number में तो सिक्स कॉमा जीरो करके यहाँ तक आप पूरा लगा लेंगे। तो ये हमारा हो गया यहाँ तक का काम। अब दोस्तों आते हैं रिसीव return वाले में हमें क्या फॉर्मूला लगाना है, तो इसमें भी सेम फॉर्मूला लगाना है। देखिए यहाँ पर ऑर्डर आईडी है तो आपको इक्वल टू देना है, इक्वल टू वी लुकअप, वी मैंने दे दिया एल वी लुकअप, और यहाँ पर आपको देना है ऑर्डर आईडी, आपको सिलेक्ट करना है। ये सॉरी हमें ऑर्डर आईडी पे मैं गलत लगा रहा हूँ, हमें एस क्यू से स्टार्ट करना है। तो देखिए हमें एस क्यू से चाहिए क्योंकि ऑर्डर आईडी हमें यहाँ पर देना पड़ेगा। यहाँ तक हमें मंथ किस मंथ को आया, किस डेट को आया और क्या ऑर्डर आईडी हमें देना है। एस क्यू से हमारा ऑटो फेस करेगा। तो यहाँ आपको सेम लगाना है इक्वल टू वी लुकअप, ठीक है, वी लुकअप हमने लगाया। अब यहाँ पर मार्केट प्लेस डेटा में आ जाइए क्योंकि आ, वो मार्केट प्लेस डेटा में है या नहीं हमें पता नहीं है, तो हम उसे सेल से ही लेंगे, ठीक है, क्योंकि हो सकता है कई बार आप मार्केट प्लेस का एंट्री आपने नहीं किया हो लेकिन वो सेल में तो रहेगा ही रहेगा। तो यहाँ पर आप सेम वही फॉर्मूला यहाँ लगाएंगे, ऑर्डर आईडी पे क्लिक करेंगे, कॉमा देंगे, सॉरी थोड़ा गलत हो गया, फिर से मैं आपको बताता हूँ, थोड़ा जल्दी हो रहा है। तो रिसीव रिटर्न्स पे हम क्या करेंगे कि जैसे रिसीव return करना है तो सेम फॉर्मूला इक्वल टू लगाएंगे, वी लुकअप लगाएंगे और उसके बाद हम आ जाएंगे सेल में, सॉरी फिर से गलत हो गया, वी लुकअप हम लगाने के बाद हम सेलेक्ट करेंगे ये वाला ऑर्डर आईडी कौन सा है, कॉमा यहाँ पर लगाएंगे और उसके बाद हम आ जाएंगे सेल पे। सेल पे आने के बाद हम यहाँ पर ऑर्डर आईडी पे क्लिक करेंगे। हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए एस के यू। तो एस के यू कहाँ पर है, यहाँ पे है एस क्यू। तो one two three, three number पे है तो कॉमा थ्री कॉमा जीरो और इसे हम यहाँ पर इंटर कर देंगे। देख सकते हैं यहाँ पर एरर आ रहा है, तो एरर ना आए इसके लिए हम यहाँ पर क्या करेंगे, इफ यहाँ पर देंगे E double R O R, यहाँ एक ब्रैकेट देंगे और यहाँ से यहाँ तक हम पूरा अपना कॉपी कर लेंगे। कॉपी करने के बाद यहाँ पर हम एक और ब्रैकेट लगाएंगे, कॉमा देंगे, डबल कॉलम देंगे, देन एक हम कॉमा लगाएंगे, देन हम जिन कॉपी किया उसे पेस्ट करेंगे और यहाँ डबल कॉलम दे, ब्रैकेट देंगे और एंटर करेंगे। तो देखिए ये हमारा एरर यहाँ से गायब हो गया, ठीक है। अब हम यहाँ पर जैसे ही ऑर्डर आईडी डालेंगे, जैसे मान लीजिए ये जो रिटर्न्स है, ये जो मैंने यहाँ पर एक return डाला था, ये मान लीजिए मुझे रिसीव हो गया, तो मैं यहाँ से सिर्फ इसे सिंपली कॉपी करूँगा और रिसीव return में जा करके यहाँ पर हम इसे पेस्ट कर देंगे। किस डेट को आपको पे आया वो यहाँ लिखना है और ये बस इस तरह आपको स्पाइस बॉक्स पे भी आप फॉर्मूला लगा लीजिएगा, इक्वल टू दीजिएगा, वी लुकअप, वी लुकअप का फॉर्मूला हमने लगाया, हमें इस ऑर्डर आईडी को खोजना है, कॉमा। अब एक बार से फॉर्मूला लगाने का काम दोस्तों एक बार है, उसके बाद आप आराम से काम कर सकते हैं। तो गाइज यहाँ पर आप क्या करेंगे, ये हमने कहाँ हमें लेना है पूरा आइटम, आइटम नेम तक, तो यहाँ पर हम आएंगे आइटम नेम तक, फोर नंबर में है तो कोमा फोर कॉमा जीरो और इसे हम पेस्ट कर देंगे। सो गाइज इस तरह आप पूरा फॉर्मूला लगा लीजिएगा, या डिलीवरी तक आपको लेना है, या मार्केट प्लेस लेना है, या यूनिट लेना है, या ऑर्डर डेट तक लेना है। तो देखिए जैसे इस ऑर्डर डेट में बता देता हूँ, इक्वल टू लगाना है आपको वी लुकअप, वी लुकअप आपका फॉर्मूला लगाएगा यहाँ पे। यहाँ पर आपको ऑर्डर आईडी सेलेक्ट करना है, कॉमा देना है, सेल्स में आना है, आप दे रहे हैं ऑर्डर डेट, तो ऑर्डर आईडी ऑर्डर पे हम ऑर्डर डेट तक हमें जाना है, तो डेट हमारा यहीं तक है, तो यहाँ तक लेंगे कॉमा टू कॉमा जीरो और यहाँ ब्रैकेट बंद कर देंगे, इंटर कर देंगे। तो देखिए हमारा डेट आ गया। अब यहाँ पर आप इफ वाला एरर वाला फॉर्मूला लगा लीजिएगा ताकि नीचे तक हम जब स्क्रॉल करें तो एरर ना आए। If is E double R O R, then आप इसको यहाँ से ब्रैकेट, देन इस ब्रैकेट को हमें करना है कॉपी और यहाँ पर एक ब्रैकेट लगाना है, देन कॉमा देना है, देन डबल कॉलम देना है एंड देन फिर कॉमा देना है, देन पेस्ट करना है एंड देन डबल ब्रैकेट देना है, देन इंटर कर देना है। अब हमें अब फॉर्मूला लगाने के काम नहीं है, हमें सिर्फ क्या करना पड़ेगा, जो जो हमें सिर्फ जहां तक हमें जाना है स्क्रॉल करते जाइए और अब अपना बस यहाँ ऑर्डर आईडी इंटर कीजिएगा, ऑटो फेस ले लेगा। अब दोस्तों यहाँ स्टेटस आपको खुद से फिल करना पड़ेगा कि ये प्रोडक्ट हमें रिसीव हो गया है, तो R E C I V E D मैं यहाँ पर खुद से लिखूंगा, ठीक है। तो इसे हमें फेस कराना है मार्केट प्लेस return पे कि हमें पता चल, चल जाए कि ये प्रोडक्ट हमें रिसीव हो गया है। तो यहाँ पर आपको वी लुकअप का फॉर्मूला लगाना पड़ेगा। जैसे ये फॉर्मूला मैं नीचे तक स्क्रॉल भी कर सकता हूँ, लेकिन मुझे बताना है आपको, इसलिए मुझे यहाँ पर फॉर्मूला मैं आपको बताता हूँ फॉर्मूला आप कैसे बनाएंगे। वही सेम वी लुकअप का है, तो फॉर्मूला क्या है, वी लुकअप का इक्वल टू आपको लगाना है वी लुकअप, वी लुकअप देखिए यहाँ से हम सेलेक्ट कर लेते हैं, हम क्या लुकअप कर रहे हैं इस ऑर्डर आईडी को, तो ये हमारा ऑर्डर आईडी है, ठीक है, ये रिसीव हुआ है या नहीं हुआ है, तो कॉमा देंगे, ये हमें कहाँ पता चलेगा, यहाँ रिसीव return में, ठीक है। तो आप ऑर्डर आईडी यहाँ पर है, ऑर्डर आईडी से क्लिक कर लीजिएगा और यहाँ पर आप पूरा लास्ट तक आ जाएगा, स्टेटस तक। कॉमा आपको फिर से एक लगाना है, स्टेटस के नंबर पे है 1 2 3 4 5 6 7 8 नंबर पे है, तो कॉमा हम 8 कॉमा 0 देंगे और इस ब्रैकेट को बंद करेंगे और एंटर कर देंगे। तो गाइस देखिए यहाँ पर हमारा जो स्टेटस है वो रिसीव का आ गया है। अब इस फॉर्मूला को हम नीचे तक स्क्रॉल भी कर सकते हैं और ये काम भी करेगा, बट यहाँ पर देखिए एन ए एन ए आ रहा है तो देखने में अच्छा नहीं लगता है, इसलिए हम यहाँ पर क्या करेंगे, इस एरर को हटाने के लिए एक फॉर्मूला लगाएंगे इसी में, if is error then copy यहाँ से यहाँ तक, देन एक bracket comma double colon comma paste कर देंगे जिससे हमने कॉपी किया, डबल ब्रैकेट इंटर। देखिए अब, अब क्या होगा कि मैं इसे यहाँ से यहाँ तक जब स्क्रॉल करूंगा तो नन वाला एरर हट जाएगा और ये वर्क करेगा। तो गाइज ये जो प्लेलिस्ट है इसका मैं नाम दे रहा हूँ meesho data management, ओके। तो इसका मैंने एक पूरा प्लेलिस्ट बना दिया है और इसमें मैं बहुत सारे अब जो अपडेट लाऊंगा, जैसे मैंने आपको बताया कि आपको बार-बार ये लिखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, इसमें हम जो है एरो डाउन लगा देंगे और आप उससे सेलेक्ट कर पाएंगे। तो वो सब कैसे होगा, आगे कैसे इसमें मैनेज होगा, क्योंकि पेमेंट जो आप और इस, इसी सीट में आप पूरा पेमेंट का डेटा मैनेज कर सकते हैं कि किस ऑर्डर का कितना पेमेंट आया है, किस ऑर्डर का कितना लॉस लगा, ये सब कुछ मैनेज कर सकते हैं। तो एक ही वीडियो में बताना बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा, इसलिए मैं meesho data management या सेल मैनेजमेंट के नाम से एक प्लेलिस्ट बना रहा हूँ, इसका लिंक मैं नीचे दे दे रहा हूँ। इस ये उसका पहला वीडियो होगा और इसमें हम बहुत सारे वीडियोज ऐड करते रहेंगे और जो जो अपडेट करते रहेंगे सीट में और उसमें मैं डालता रहूँगा, तो उससे आप देखते रहिएगा, जिससे आप पूरा मीशो का मैनेजमेंट सीख सकते हैं, पूरे ई कॉमर्स का मैनेजमेंट सीख सकते हैं google sheet के थ्रू। तो आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा तो आपको लाइक ज़रूर करना है और आप अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना है ताकि आप ई कॉमर्स से रिलेटेड वीडियो से अपडेट रह सको। आज का वीडियो आपको पसंद आया हो तो ज़रूर लाइक करें, साथ ही अपने उन दोस्तों के साथ शेयर करें जो ई कॉमर्स पोर्टल पर सेल कर रहे हैं और अकाउंटिंग डाटा मैनेजमेंट से रिलेटेड प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं। Thank you for watching this video.